दोस्तों नमस्कार, इस वीडियो में हम आपको फेसबुक का नया एवं पुराना अकाउंट डिलीट करने की पूरी प्रोसेस बताऊंगा। दोनों अकाउंट को डिलीट करने की प्रोसेस अलग-अलग है, तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम आपको फेसबुक का पुराना अकाउंट डिलीट करने की पूरी प्रोसेस बताऊंगा। ठीक इसके बाद फेसबुक का नया अकाउंट किस तरह से डिलीट किया जाता है बताऊंगा। तो दोस्तों फेसबुक का पुराना अकाउंट डिलीट करने के लिए यहाँ ऊपर क्लिक करूंगा और पुराना फेसबुक अकाउंट जिस नाम से था उसे पूरा टाइप करूंगा। मेरा पुराना फेसबुक अकाउंट रमेश पांडे के नाम से था तो मैं इसे टाइप कर रहा हूँ। पूरा नाम टाइप करने के बाद नीचे see result for Ramesh Pandey के ऑप्शन पर क्लिक करूंगा। सी रिजल्ट पर क्लिक करने पर मेरा पुराना फेसबुक अकाउंट दिखाई देने लग गया है। सी रिजल्ट पर क्लिक करने के बाद यदि आपको पुराना फेसबुक अकाउंट दिखाई नहीं देता है तो ऊपर पीपल के ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करते हुए अपने पुराने फेसबुक अकाउंट को ढूंढना है। इतना करने के बाद भी यदि आपका पुराना फेसबुक अकाउंट दिखाई नहीं देता है तो यहाँ ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ सिटी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ फाइंड अ सिटी के ऑप्शन पर अपने सिटी का नाम डाल देंगे। देखिए मेरी सिटी रीवा है तो मैं रीवा टाइप कर रहा हूँ और यहाँ रीवा इंडिया पर क्लिक कर लूंगा। नीचे शो रिजल्ट्स पर क्लिक करूंगा। तो दोस्तों इतना कुछ कर लेने के बाद आपका पुराना फेसबुक अकाउंट आपको जरूर मिल जाएगा। और अब हमें हमारे पुराने फेसबुक अकाउंट पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर हमें थ्री डॉट का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर हमें क्लिक करना है और अब ऊपर फाइंड सपोर्ट और रिपोर्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। फाइंड सपोर्ट और रिपोर्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने पर कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर हमें प्रिटेंडिंग टू बी समवन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। प्रिटेंडिंग टू बी समवन के ऑप्शन पर क्लिक करने पर who are they pretending to be का पेज ओपन होगा। यहाँ पर हमें मी के ऑप्शन पर क्लिक करना है और अब हमें नीचे सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद नीचे नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद हमें डन के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। तो कुछ इस तरह की प्रोसेस कर लेने के बाद अगले 30 दिनों में आपका पुराना फेसबुक अकाउंट डिलीट हो जाएगा। दोस्तों अगले 15 से 30 दिनों में जब आपका पुराना फेसबुक अकाउंट डिलीट हो जाएगा तो यहाँ पर सर्च करने पर फिर वह दिखाई नहीं देगा। दोस्तों नया फेसबुक अकाउंट अर्थात जिस फेसबुक अकाउंट को हम लॉगिन कर रखे हैं उसे डिलीट करने की प्रोसेस थोड़ा सा अलग है, चलिए जान लेते हैं। डिलीट करने के लिए ऊपर थ्री डॉट लाइन पर क्लिक करेंगे। थ्री डॉट लाइन पर क्लिक करने के बाद नीचे सेटिंग एंड प्राइवेसी के ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ सेटिंग्स के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर्सनल एंड अकाउंट इंफॉर्मेशन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। पर्सनल एंड अकाउंट इंफॉर्मेशन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद नीचे अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल के ऑप्शन पर क्लिक करने पर कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर हमें डीएक्टिवेशन एंड डिलीशन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। डीएक्टिवेशन एंड डिलीशन के ऑप्शन पर क्लिक करने पर कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर हमें डिलीट अकाउंट के सामने वाले बॉक्स पर टिक करना है।
और नीचे कंटिन्यू टू अकाउंट डिलीशन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर नीचे कंटिन्यू टू अकाउंट डिलीशन के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। कंटिन्यू टू अकाउंट डिलीशन के ऑप्शन पर क्लिक करने पर कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। इस पेज को नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करते हुए डिलीट अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड डालना है। पासवर्ड डालने के बाद कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद एक बार और डिलीट अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर हम डिलीट अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे। तो कुछ इस तरह से आपका फेसबुक अकाउंट अगले 15 से 30 दिनों में डिलीट हो जाएगा।
इसी तरह की और भी वीडियोस देखते रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद।